नमस्कार, आप देख रहे हैं Awadh Kesari tv। मैं नसीम सिद्दीक़ी। कोविड नियमों के तहत और जो तूफ़ान गुजरात से उठा था वो अब यूपी में भी तबाही मचा रहा है। चौबीस, पिछले चौबीस घंटे से लगातार बारिश हो रही है। इससे घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है लोगों का। और अच्छा ये लॉकडाउन का इससे पालन भी हो जा रहा है, लोग स्वतः तो कर नहीं रहे हैं जैसा अभी देखा जा रहा है। खबर देख के ही बताना पड़ेगा क्योंकि हम याद तो किए नहीं हैं, टाइम नहीं मिला। आ, सबसे पहली खबर यह है कि ब्लैक फंगस की दवा अब यूपी सरकार उपलब्ध कराएगी। आ, कोरोना पीड़ितों को जो नया बीमारी हो रही है ब्लैक फंगस, जिस जो आँख को, को संक्रमित कर दे रही है, जिसकी वजह से आँख भी निकालना पड़ रहा है, तो यूपी सरकार अब उस जो है उपलब्ध कराएगी दवा और निजी अस्पतालों में भर्ती करने पर भी आ, उनको पूरा सहयोग सरकार करेगी। और दूसरा समाचार भी यूपी से ही है, जहाँ प्रियंका गांधी ने कहा है कि जनता को बुरे हालात में छोड़ने के बजाय जन कल्याणकारी कदम उठाए सरकार। प्रियंका गांधी ने एक तरह से विपक्ष की भूमिका निभाते हुए सरकार पे प्रहार किया है कि जन <clears throat> जनता को बुरे हाल में छोड़कर सरकार जवाबदेही से नहीं बच सकती है और ऐसे में <clears throat> कोरोना महामारी में जनता को ऐसा प्रतीत होना चाहिए कि सरकार उनके साथ है। और प्रियंका गांधी ने यह भी कहा कि विपक्ष हर सरकार के हर कल्याणकारी कदम का सपोर्ट करेगी। चौथा है मऊ से है, यूपी के मऊ जिले से है कि शादी की स्थगित तो पूरा परिवार है पॉजिटिव, कोरोना काल में त्याग और समर्पण का बने मिसाल एएसडीएम। कोई खास खबर नहीं है। हाँ, बड़े दिनों बाद मायावती, बसपा सुप्रीमो मायावती जी ने कुछ कहा है। मायावती ने कोरोना से बढ़ती मौतों पर जताई चिंता, बोली घोषणाओं से आगे बढ़कर तुरंत मदद करे सरकार। यूपी में चूँकि विपक्षी पार्टी है और जाहिर सी बात है अक्सर इनको चुप ही देखा जाता है, बहुत कम मौके ऐसे आते हैं कि ये जो है <clears throat> खुलकर बोलती हैं, सामने सरकार पे वार प्रहार करती हैं। खैर, और नेक्स्ट है आप यूपी में कोरोना के नए मामले में गिरावट जारी है। ये अच्छी खबर है, राहत भरी खबर है यूपी वालों के लिए और योगी सरकार के लिए भी कि दो सौ अड़तीस मरीज की मौत और आज 24 घंटे में दो सौ अड़तीस मरीजों की मौत हुई है और 6725 नए संक्रमित मिले हैं और इससे कहीं ज़्यादा जो है ठीक होकर घर गए हैं। तो ये एक राहत भरी खबर है। हाँ, यात्रियों के लिए खबर है कि बरौनी लखनऊ समेत कई ट्रेनें कल से निरस्त रहेंगी।
यूपी से एक और सरकार खबर है कि कोरोना संकट के बीच योगी सरकार का बड़ा फैसला, कोविड से हुई मौतों पर राज्य कर्मचारियों के आश्रितों को देगी नौकरी। ये अच्छी पहल है। और <clears throat> UP से ही एक और खबर है कि मस्जिद ध्वस्तीकरण केस, सपा ने की दोषी अफसरों के खिलाफ न्यायिक जांच की मांग। बाराबंकी में जो आप सुने होंगे कि लगभग सौ साल पुरानी मस्जिद थी जिसको प्रशासन ने तोड़ दिया है, तो उसी को लेकर खबर है। समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में जो है उसकी न्यायिक अफसरों के खिलाफ न्यायिक जांच की मांग की है। खैर <clears throat> जब मायावती जी जी प्रहार की हैं सरकार पे तो अखिलेश भैया भी बोले हैं। अखिलेश ने योगी पर कसा तंज, कहा टीकाकरण अभियान में भारी अव्यवस्था से परेशान है जनता। हालांकि अक्सर ये ट्विटर पे ही नज़र आते हैं, लेकिन।